दोस्तों नमस्कार, स्वागत करते हैं एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ई श्रम कार्ड के बारे में। ई श्रम कार्ड का एक नया पोर्टल चालू किया गया है। जितने भी लोग ई श्रम कार्ड धारी हैं वह सभी लोग ई श्रम के पोर्टल के थ्रू कंप्लेन कर सकते हैं। जो भी श्रमिक लोग हैं या फिर मेहनत मजदूरी करने वाले लोग हैं वह लोग यहाँ से कंप्लेन कर सकते हैं। वह सभी लोगों का यहाँ से सुनवाई की जाएगी। जिन लोगों का ई श्रम कार्ड बना है उन लोगों के लिए इस पोर्टल की शुरुआत की गई है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप e-shram card बनवा लिए हैं, आपको पहली किस्त आ गई है और दूसरी किस्त नहीं आई है, तो आप यहाँ से कंप्लेन करके आप अगली किस्त यहाँ से आप मंगवा सकते हैं। और आप e-shram card को गलती से बनवा लिए हैं तो आप यहाँ से e-shram card को निरस्त करवा सकते हैं। तो आपको मैं फुल प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ, तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि आपको कैसे क्या करना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। देखिए हम आ गए यहाँ पर ई श्रम कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ G M S e Shram G O V इनकी यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट जो न्यू वेबसाइट है ये यहाँ पर चालू की गई है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप सीधे वहाँ से इस पोर्टल पर आ जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ से देख सकते हैं, आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। आप जैसे ही यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको लॉज ग्रीवेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। के सामने अगला इंटरफेस खुलकर आ जाता है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर अगर आप ई श्रम कार्ड को बनवाए हुए हैं और आपको यहाँ पर कंप्लेन दर्ज करना है तो आपको यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। और अगर आप e-shram card नहीं बनवाए हुए हैं और आप मेहनत मजदूरी करते हैं तो आपको यहाँ पर सेकंड नंबर पर आपको क्लिक कर देना है। और आप यहाँ पर किसी भी प्रकार की आप वर्कर हैं तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आपको ये जो फर्स्ट नंबर है, आप e-shram card बनवाए हुए हैं तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। आपके सामने अगला इंटरफेस खुलकर आ जाता है। आपको यहाँ पर पर्सनल डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी है। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले यू ए एन नंबर यानी आपको ई श्रम कार्ड का यहाँ पर नंबर फिल कर देना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको फुल नेम, अपना जो ई श्रम कार्ड में आपका नेम है वो आपका यहाँ पर फुल नेम यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर फिल कर देना है। मोबाइल बिलोंग टू यहाँ पर जो देखने के लिए मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करके आप यहाँ से आपको सेल्फ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको जेंडर यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इसमें आपको ईमेल आईडी फिल कर देनी है। तो आपका ई श्रम कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंट्री फिल कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेट फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट फिल कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको ग्रीवेंस कैटेगरी फिल कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको ग्रीवेंस कैटेगरी टाइप यहाँ पर आपको फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको चूज फाइल, एक आपको अपने डॉक्यूमेंट का कोई भी एक आपको यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जब आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। आपको यहाँ पर ओटीपी फिल करके सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे उसके बाद वहाँ पर आपको एक ग्रीवेंस आईडी या आपको यहाँ पर रेफरेंस नंबर आपको मोबाइल पर भेज दिया जाएगा। तो आपको फिर से यहाँ से बैक चले आना है। बैक आने के बाद जो यहाँ पर व्यू ग्रीवेंस स्टेटस आपको देखने के लिए मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने अगला इंटरफेस खुलकर आ जाता है। इसमें आपको ग्रीवेंस आईडी या जो आपको रेफरेंस आईडी आपके मोबाइल नंबर पर भेजी गई है वो आपको इसमें फिल कर देना है। और अगर ये आपको किसी भी प्रकार से डिलीट हो जाता है या नहीं रहता है तो जो आप मोबाइल नंबर वहाँ पर फिल किए हुए वो मोबाइल नंबर आपको इसमें फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल पर ओटीपी भेज दिया जाएगा। उसके बाद जैसे ही आप ओटीपी यहाँ पर फिल करके सबमिट करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आपकी कंप्लेन का स्टेटस शो कर दिया जाएगा कि आपका जो कंप्लेन है उसमें अभी क्या सुनवाई की जा रही है। आपको वहाँ पर पूरा डिटेल में स्टेटस आपको वहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। तो आप इस तरह आपके अकाउंट में पैसा आया है या नहीं आया, आपके अकाउंट में अगर पहली किस्त आ गई है, अगर दूसरी किस्त नहीं आई तो आप इस तरह कंप्लेन करके आप बिल्कुल आसानी से आप दूसरी किस्त मंगवा सकते हैं। आप अपना कंप्लेन का आप स्टेटस देख सकते हैं कि हमारे अकाउंट में पैसा आने वाला है या नहीं आने वाला है। तो आप बिल्कुल आप ईजिली यहाँ से आप कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों अगर छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें।